हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में प्रभुराम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम आज तुम्हें भगवान राम की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में प्रभुराम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना, बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना, बन जाते बिगड़े का नगरी एक अयोध्या जिसके राजा दशरत थे राम लखन और भरत सत्रुघन पुत्रे चार हुए गुरू वशिष्ठ के सानित में सिच्छा दिक्छा है ली अस्त्र सस्त्र में निपुड हो गए चारो ही भाई गुरू विश्वा मित्र आये हैं एक दिन फिर तो दरबार बोले राजन इस धरती पे बढ़ा पाप का भार रिसिमुनियों को दानों यग्य न करने देते हैं मैंने सुना हैं बड़े बलशाली आपके बेटे हैं आपके पुत्र राम को हम ले जाना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोग्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का विश्वा मित्र को राजन ने किया हाथ जोड प्रेना बन जाते हैं बिगड़े का बोले गुरू स्रेष्ट ये बालक अभी बड़े नादान पापी दुष्टों का ये सामना कैसे कर पाएंगे राम बिना एक पल तो हम भी ना रह पाएंगे गुरू वश्ष्ठ न फिर राजन को वचन सुनाए हैं पुत्र आपके अंत पापका करने आए हैं भेजो विस्वा मित्रिक संघ राजन ना घब राओ जो होगा अच्छा होगा बस देखते तुम जाओ राम लखन को विस्वा मित्रिक साथ पठाते हैं पावन कता सुनाते हैं लेके जन्म अयोग्या में शीराम जु आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का मारिच और सुबाहु नाम के दानों दो बलवान रिसियों को ना करने देते यग्यहवन पुन्यदान बोले विश्वा मित्र तुम्हें वधिन का करना है है माया वीराख्छस दोनों पर ना डरना है राम लखन ने उनके आगे फिर तो शी से जुकाया बोले गुरुवर इनका काल तो हाथ हमारे आया मारिच और सुबाहु को फिर तो ललकारे हैं राम लखन के हाथों दोनों गए वो मारे हैं करके अन्त वो दुष्टों का मुनियों को बचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अलोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का रिसी गौतम के आस्रम में उन्हें विश्वा मित्र लाएं देखा एक शिला को राम ये पूछना है चाहें बोले विश्वा मित्र इनका नाम अहिल्या हैं गौतम रिसी की पत्नी थी ये शाप से बनी सिला हैं चरण कमल जो पड़े आपके हो जाएं उत्धार है निरजीव शिला यह बन जाएगी सुन्दर नार सिरी राम ने शिला को जैसे अपना पैर लगाया प्रकट हुई अहिल्या और स्री राम को शी से जुकाया कर उत्धार अहिल्या का फिर लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्र अलोट्या में श्री राम जुआते हैं हम गता सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का विश्वा मित्र अपने आश्रम उनको लाए हैं सीता स्वयंबर पता लगाके जनक रचाए हैं बोले विश्वा मित्र चलेंगे हम भी सुमर में हैं देखें योधा कितने आए सीता को बरने विश्वा मित्र राम लखन को जनक पुरी में लाएं शर्थ स्वयंबर की जो स्यू के धनुसको डोर जढ़ाएं उस योधा को पती रूप में सीता अपनाएं बारी बारी बल अपना फिर सब अजमाने आए लेकिन स्यू के धन उसको वो तो हिला न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कान देख के राजा जनक हुए है फिर तो बड़े उदास खाली हुई धरावी रोसे होता है आभाज ना रखता ये सर्त जो मुझे को इतना पता होता अपने शर्त पर मुझे को पश्चात आप नहीं होता इतना सुनकर लखनलाल को आया बड़ा ही क्रोध बोले राजन उचित नहीं है ये जो आपकी सोच क्या आउकात धनुस की मैं तो उठा दू ये कैलाश धनुस के मालिक शू संकर जहां खुद करते है वास विश्वा मित्र लखनलाल को ये समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का बोले विश्वा मित्र लखन करो अपना ग्रहन अस्थां जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का कथन तुम्हारा पूरा करके दिखलाएंगे राम उठकर राम ने विश्वा मित्र को है शी से जुकाया आकर शू के धन उसको अपने हाथों में है उठाया लगे चढ़ाने सिरी राम जैसे ही प्रैतंचा हुई भयंकर गर्जन शू का धन उस ही तूट गया सिरी राम के गले में डाली सीताने वर माला परशुराम के क्रोध की किन्तु भणक गई ज्वाला सिरी राम फिर परशुराम को भी समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोता में सिरी राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का राजा जनक ने विश्वा मित्रे से किया है ये अनुरोध पुत्री उर्मिला भी है मेरी विवाह के योग सुरुत किर्ती और मांडवी को भी हम चाहे चारों पुत्रियों को हम दशरत की वहो बनाए फिर तो राजा दशरत को संदेशा भिजवाए सुने खबर जो राजा दशरत फूले नहीं समाए शुभ मुहूरत में दशरत आए लेकर वारात चारों ही भाईयों का हो गया विवाह एक ही साथ सारे अयोध्या वासी मिलकर खुशी मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का लेकिन ये खुशिया तो शायद की थोड़े दिन की राज तिलक की तैयारी जब सिरी राम की हुई कैके इने कभी दसरत जी से वचन भराए थे वही वचन अब दशरत जी से लेना चाहे थे मांगा है वनवास राम के लिए तो चोदा वर्ष का राज तिलक हो राम की जगहां मेरे बेट भरत का सुना जो राजा दशरत ने वो हो गए है मुर्छित किन्तु रानी कैके इना छोड़ी अपनी जिद छोड़े तड़पता दशरत को वनवास वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोधा में श्रीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का पुत्र विराह में दश्रत ने तो दिये हैं प्राड गवाए गए हुए ननिहाल लोट के भरत भी हैं आए जाना सारा हाल खुब अपनी मा को को सा भाईया राम के साथ किया क्यूं आपने ये धोखा जाकर वन में लोटन की भी राम से की विंती किन्तु राम ने दी हैं दुहाई पिता के वचनों की बोले भरत के राज सिंहासन पे न बैठ पाऊं अपने चरनों की भाईया तुम दे दो मुझे खडाओं चरन पादुका लेकर राम की लोट ही आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोत्रा में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते हैं बिगडे कां दील राज ने सिरी राम को सर्यू पार कराई दंडक वन में आ गए हैं फिर दोनों ही भाई कितने ही रिसिमुनियों का फिर तो उत्थार कियां राम लखन ने दानों और दुष्टों को मार दिया जूठे बेर भिशबरी के स्री राम ने खाए हैं एक मिशाल भक्तवस्सल की राम बनाए हैं पंचवटी में एक सुन्दर सी कुटिया बनाई हैं घूमत घूमत सुर्पन खा फिर वहां पे आई हैं नकटी बूची उसे लक्षमन जी तो बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोग्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का नाव बन जाते विगले का जो सुमरे राम का ना बन जाते बिगड़े का रोते भी लखते वहाँ भाई रावड के पास आई बोली के वन आए हैं लगते हैं सगे भाई छोटे भाई ने काट लिये मेरे नाक और कान उन्हें भुगत ना होगा अपने की ये कभी परिनाओ जाकर उन दोनों भाईयों को ऐसा सबक सिखाओ किस से वहर लिया है उनको जाकर ये समझाओ मामा मरीच को फिर रावन ने अपने साथ लिया सोने का मरिग उसने है मारीच को बना दिया राम लखन उस म्रिग के पीछे चले ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का फिर रावन ने माया से साधू का भेश बनाया करके हरण वो सीता का लंका में ले आया आये दोनों लोट के देखा खाली है कुटिया लगे पूछने राम लखन से कहा गई सीता फिर तो जटा यूने हैं उनको सारा हाल बताया ले गया है हरके सीता को पापी रावन आया काट दी मेरे पंक जो मैंने उसे रोकना चाहा गिध राज ने सिरी राम को सारा हाल सुनाया सीता विराह में दोनों भाई रुदन मचाते हैं पापन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगड़े का किस किन्धा परवत पर फिर तो राम लखन आयें जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगड़े का किस किन्धा परवत पर फिर तो राम लखन आयें बाली वध करके सुग्रीव को मित्रे लिया बनाएं वानर से ना सहित लग सीता की करने खोज आया सागर रस्ते में दिया हनुमान को भेज सोयोजन का लांग के सागर हनुमान आयें अशोक वाटिका में बैठी मालिया है पता लगाएं राम निशानी दे करके माता की धीर बधाईं सिग्र आपको लेने माता आएंगे रगुराईं भूख लगी तो मीठे फल वो खाना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुम्र राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुम्र राम का नाम बन जाते बिगडे का भरक पेट फिर हनुमान ने फल भी खाए हैं लेकिन दानों पहरतार उसे रोकन आए हैं अपनी गदा से मार मार के सब को दिया भगा पता लगा जो रामन को फिर अक्षे को भेजा अक्षे को भी मार गिराया मेघनात फिर आए ब्रह्म फास फिर मेघनात ने उन पर दिया चलाए हनुमान को बाध के वो दरबार मिलाए हैं रावड के आदेश से पूछ में आग लगाए हैं लेकिन लंका रावड की वो जला ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योग्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का भक्त विभीशन आए हैं फिर रावण के दरबार बोले लोटा दो सीता को मत करो अत्याचा सिरी राम अभिकर देंगे तेरी भूल को भी माफ वरना धरा से राक्षस जाती हो जाएगी साफ क्रोध में भरके बोला रावड क्या तुमको नहीं ग्यान मेरे आगे शत्रू का जो करते हो गुडगा विनास काले विपिरीत बुद्धी रावण की हो आई मार के लात भगा दिया उसने अपना विभीषण भाई रामा दल में फिर तो विभीषण आही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का आके विभी सड़ सिरी राम को करते हैं प्रणाम बोले भ्राता रामन को बड़ा हो गया है अभिमान प्रभू उन्हें समझाने की मैंने बड़ी है कोशिश की लेकिन कोई बात उन्होंने मेरी सुनी नहीं सिरी रामने भक्तव भी सड़ को हैं गले लगाया करके जला भी सेक उन्हें हैं लंका पती बताया बोले सागर पार कैसे लंका में जाया जाएं भक्तव भी सड़ बोले से तु निर्मार किया जाएं नल और नील नाम जामवंत उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोत्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे काम नल और नील जो भी पानी में वस्तु गिराएंगे डूबे ना पत्थर पानी में तैरत जाएंगे बोले सारी वानर से ना उठा के पत्थर लाओ हनुमान तुम राम नाम भी उन पर लिखते जाओ पत्थर तैरे पानी में जो हो राम का नाम फिर से तु निर्मार का सब ने सुरू किया है काओ अपने अपने काम में लग गई बानर से ना सारी कोई लाया पेड उठा कर कोई पक्थर भारी सागर पे वो राम नाम का से तु बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे काम जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे काम बना किसे तु रावन की लंका पेकरी चढ़ाई त्रिजटा राक्ष सीने सीता को सब बाते बत लाई अशोक वाटिका मेरा वर गरजते हैं आए माया भी वो शीस राम का काटिक है लाए देखो सीता शीस राम का काटिक मैं लाया हूं बन जाओ अर धांगिनी मेरी मैं फिर कहता हूं शीस देख कर सीता माता करने लगी विलाथ हे भगवन का भूल हुई है कर दो मुझको माफ थोड़ी देर मेरा वड़ वापस लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में शीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का लोट गए जो रामण तो फिर त्रिजटाने समझाया मत करो कोई चिन्ता बेटी ये रामण की माया कौन मार सकता है उनको खुद विश्णू अवतार वो तो करने आए हैं इन दुष्टों का संहार हो गई चुप सीता माता जो त्रिजटाने समझाई अब तो इक पल की भी माता ना बर दास्त जुदाई कैद ना जाने कितने दिन मुझे और रहना है रुकेगा कब मेरी आँखों से मा असवन का वहना है ना जाने क्यूं सिरी राम अब देर लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन महा योगा में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का हुआ अप्षकुन जो मंदों दरी रही थि ठाल सजाएं पता लगा के सिरी राम चड़ लंका में आएं अपने पति को मंदों दरी भी फिर है लगी समझाने आहंकार वस रावन बात न किसी की भी माने बोला पी ये बाहू बल पर मेरे शक क्यूं करती इंद्र देव करते हैं बरसा पवन बुहारे धरती भूल गई क्या इन ही भुजाओं से कैलाश उठाया आज तलक कोई बाल भी बाका मेरा ना कर पाया यक्ष गंधर्व और देव भी टिक ना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का आखर युद्ध का लंका में संख है फूक दियां वानर सेना ने आक्रमल है लंका पिकिया एक एक करके रावड के सब योधा गए हैं मारे किन्तू रावड के मन में भी धधक रहें अंगारे मारे गए सब पुत्र याद फिर में घनाथ की आई तुम ही जीत सकते पुत्र अब तो यह लडाई में घनाथ को भी था अपने बल पे बड़ा अभिमान लखन लाल उसके आगे युद में खड़े है आन ब्रम्हा जी की दीवुई शक्ति उन पे चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्रायोत्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का लगी जो शक्ति लखन लाल को मुर्चा आई हैं सारी वानर सेना में मायूसी छाई हैं सिरी राम भी बैठ पास में करने लगे विला जा मुवंत आकर बोले प्रभुना चिंता करया वैध सुसेन को हनुमान जी लेकर आएंगे इस सक्ति का वो कोई तो तोड़ बताएंगे फिर तो वैध सुसेन को हनुमान जी हैं लाएं बोले वैध सुसेन सा जीवन लेकर कोई आएं लेने बूटी हनुमान जी फिर तो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योधा में सुरी राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का बूटी लाने को हनुमत ने जैसे भरी उलान देखा राह में एक साधू को जपे राम का नाम सुन के राम का नाम है हनुमत उसके पास आएं बोला की मैं संजीवन तो दूंगा यहीं मगाएं जा असनान उस तालाब में करके तुम आओं तब तक मैं बूटी मंगवा दूं देखते तुम जाओं हनुमान ने जैसे ही तालाब में पैर बढ़ाया उस साधू का जल मकडी ने सारा भेद बताया कालने मिदानों था जिसे परनोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े कां जो सुमरे राम का नाम बन जाते बिगड़े कां द्रोडा गिर परवत पर फिर तो पहुच गए हनुमान पर संजीवन बूटी को वो ना पाए पहचा क्यूंकि रावण के दूतों ने जाकर आग लगाई हनुमान को सारा परवत जलता दिया दिखाई लेकर राम का नाम उसने परवत ही उठाया है हनुमान ने राम भगतों का फर्ज निभाया है सुर्यों दैसे पहले ही वह पूटी लाए है हनुमान ने लखन लाल के प्राण बचाए है भरत बराबर भाई का वो दरजा पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े काम लखन लाले और में घनात में युत हुआ बड़ा भारी लेकिन पाप की ताकत आखिर धर्म के आगे हारी में घनात को लक्ष्मन ने पर लोक पठाया है फिर रावन ने कुम्भ करण भाई को जगाया है कुम्भ करण भी रावन को अब लगा है समझाने लेकिन जिद पर अडाफ रावन बात नहीं माने भाई के लिए युद्ध में उसको फिर जाना ही पड़ा मारा गया है कुम्भ करण भी रावन हुआ खड़ा भक्त भिभी सड राम को उसका राज बताते हैं मावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में अमरित कुंड है इसके पेट में ऐसे ना मर पाए अगनी बान चला के तुम स्री राम दो से सुखाई फिर रावन ने भाई भी भी सड को है धिकारा तेरे कारण खत्म हुआ है वंस मेरा ये सारा होगे राम भक्त तुम लेकिन जब भी नाम तेरा आये सारी दुनिया कहेगी घर का भेदी लंका ठाये आखिर राम ने कर दिया है फिर रावन का संहार वानर से ना बोल रही स्री राम की जै जैकार लंका पती विभी सड को फिर राम बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योध्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमरी राम का ना बन जाते बिगड़े का लंका विजय कर लोट आयोध्या सिरी राम आएं सारे आयोध्या वासियों ने है घी के दीप जलाएं आयोध्या वासी दीप आवली तभी मनाए थें क्यूंकि धर्म से पाप के ऊपर विजय जो पाए थें सिरी राम की कथा ये पावन सुनता है संसार कथा को सुनने मात्र से ही हो जाता उद्धार राम नाम गुण गाते रहते हम से राजरिल हम दीयस पाल भी करता है स्री राम चरण बंदन फौजी सुरेस से लाखों भक स्री राम गुण गाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का नाम बन जाते बिगडे का